हेलो एवरीवन, आज डेट है फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। फर्स्ट न्यूज, आज फाइव सितंबर है और फाइव सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बर्थ एनिवर्सरी के रूप में हमारे India में टीचर्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। डॉक्टर राधाकृष्णन के बारे में अगर हम देखें तो 1888 में तमिलनाडु के एक फैमिली में उनका जन्म होता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने हमारे India के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट के रूप में 1952 से 1962 के समय में उन्होंने काम किया। इसके अलावा हमारे India के सेकंड प्रेसिडेंट के रूप में 1962 से 1967 के समय में उन्होंने काम किया। नेक्स्ट, अगर कुछ अदर फैक्ट्स उनके बारे में हम देखें तो 1931 में उनको नाइटहुड अवार्ड दिया गया था। 1954 के समय में उनको भारत रत्न से सम्मानित किया जाता है, जो हमारे India का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये आपको ध्यान में रखना है। आपका आज का क्वेश्चन ये है कि वर्ल्ड टीचर्स डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, वो नीचे, वो डेट आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बतानी है। First important news the Hindu की फ्रंट पेज पर पैरा ओलंपिक्स गेम को लेकर के हैं। हमारे India ने अभी तक पैरा ओलंपिक गेम्स का, पैरा ओलंपिक गेम में का ये सिक्सटीन, सिक्सटीन एडिशन चल रहा है और इस एडिशन में India ने फोर गोल्ड, सेवन सिल्वर, सिक्स ब्रॉन्ज हासिल किए हैं और India ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पे बना हुआ है। अगर हम पैरा ओलंपिक गेम्स के बारे में कुछ हिस्ट्री को देखें तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म होता है उसके बाद में बहुत सारे सिविलियंस, बहुत सारे वेटरन्स इस वॉर टाइम के दौरान इंजर्ड हो जाते हैं। तो उन्हीं को असिस्ट करने के लिए ये जो, ये जो large number of war veterans and civilians को असिस्ट करने के लिए जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो एक तरीके से रिक्वेस्ट करती है और उन्हीं की रिक्वेस्ट के आधार पर डॉक्टर लुडविग गुटमैन एक ग्रेट ब्रिटेन में एक हॉस्पिटल खोलते हैं और उस हॉस्पिटल में rehabilitation sport evolve to recreation sport and then to competitive sport, मतलब स्पोर्ट को ओपन किया जाता है कि स्पोर्ट्स की सहायता से ये जो वेटरन्स हैं, ये जो सिविलियंस हैं, इनको एक तरीके से असिस्ट किया जाएगा, उनको बेनिफिट दिए जाएंगे। नाइनटीन फोर्टी फोर के, 1948 के समय में जब लंदन ओलंपिक गेम स्टार्ट हो रहे थे तो डॉक्टर गुटमैन ने क्या किया कि first competition for wheelchair athletics इन्होंने ओपनिंग करवाई। पहला ऐसा गेम करवाया जिसमें पैरा ओलंपिक तरीके से एक तरीके से शुरुआत हुई 1948 ओलंपिक गेम के दौरान। उसके बाद में 1960 का जब गेम्स हुआ इटली रोम में, उसमें पहली बार पहला ओलंपिक गेम को शामिल किया गया।
मतलब ओलंपिक के बिल्कुल पैरेलल में ये गेम चलते हैं। पहले किसी भी जगह पर ओलंपिक गेम्स होते हैं हर चार साल के बाद में। ओलंपिक गेम्स आपको पता है 1896 से स्टार्ट हुए और ये जो अभी ओलंपिक्स गेम्स हुए हैं लास्ट मंथ जुलाई में, वो अगर आप एक तरीके से क्रम में ऑर्डर में देखोगे तो वो 32 नंबर के थे, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर देखोगे तो 29 नंबर के, क्योंकि तीन ओलंपिक गेम्स वर्ल्ड वॉर की वजह से कैंसिल कर दिए गए थे 1916 में, 1940 में एंड 1944 में। अब ये जो पैरा ओलंपिक्स हैं ये 1960 से स्टार्ट हुए और इनका जो हेडक्वार्टर है ये आपको ध्यान में रखना है कि इनका हेडक्वार्टर जर्मनी में है, बोन जर्मनी में। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पैरा ओलंपिक जो कमेटी है ना उसका हेडक्वार्टर है बोन जर्मनी में। ओके, तो ये पैरा ओलंपिक्स के बारे में जो भी बेसिक फैक्ट्स हैं वो हमने देखा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ देखिए, हमारे यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह एक तरीके से उन्होंने इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बोला कि किसी भी सक्सेसफुल डेमोक्रेसी को अगर आपको सेव करना है और उसको बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों पर लेकर के जाना है तो वहाँ पर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए और इंडिविजुअल लिबर्टी जो है उसको प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता है। और ये जब तक नहीं हो सकता freedom of expression and individual liberty, जब तक आपके यहाँ पर good rules law and order अच्छी तरीके से एनफ नहीं है। ये देखो, ये जो स्टेटमेंट है ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस तरीके के इंपॉर्टेंट जो लाइंस हैं वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, स्पेशली मेंस के पर्सपेक्टिव से। ओके, नेक्स्ट न्यूज है, हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि अभी देखो नाइन जजेस को वहाँ पर ओथ दिलाई गई है सुप्रीम कोर्ट में, तो उन्होंने बोला कि प्रेजेंट टाइम में थर्टी फोर वैसे सीट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए, लेकिन थर्टी थ्री उसमें फिल हुई हैं। थर्टी थर्टी थ्री में से फोर जो है वो विमेन है। सीजीआई ने इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि अगर आप जुडिशरी में हायर लेवल पर देखो तो विमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो काफ़ी कम है। प्रेजेंट टाइम में only eleven percent representation of women on the bench of the Supreme Court was achieved with great difficulty. इसके अलावा उन्होंने ये बोला कि 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस ईयर में हम एंटर कर चुके हैं और अब तक लगभग 50% रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए था विमेन का जुडिशरी में, तभी जाकर के हम जो इक्वलिटी वाली जो टर्म है उसको हम रियली में अचीव कर पाते। वीमेन की एम्पावरमेंट की जो हम बात करते हैं उसको रियली में हम अचीव कर पाते। हालांकि उन्होंने अपनी पॉजिटिव होप भी दिखाई है कि आने वाले समय में जल्द ही वीमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगा। Next important news Central Vista project को लेकर के है। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि बहुत जल्दी ये जो प्रोजेक्ट है वो सही तरीके से चल रहा है। अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई तो अपने टाइम के अकॉर्डिंग ये कंप्लीट हो जाएगा। इंडिया चाहता है कि 2023 में जब जाकर के वो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ को जो भी मीटिंग है उसको होस्ट करे, उस समय तक ये सब कुछ एरिया यहाँ पर जो भी कंप्लीटेशन है वो सब कुछ कंप्लीट हो जाए, सारी बिल्डिंग्स जो हैं उनकी अच्छे से ओपनिंग हो जाए। हालांकि कुछ एरिया जो है उसको twenty twenty six, twenty twenty six तक का, जिसमें national museum north and south block to be used as the national museum, इस एरिया को तैयार करने में काफ़ी लंबा समय लगेगा। ओके, इस प्रोजेक्ट में, ये जो प्रोजेक्ट है ना, फर्स्ट टू प्रोजेक्ट जिसमें parliament building and central vista avenue revamp, ये जो है इसको पहले तैयार करने की कोशिश की जा रही है ताकि इस एरिया को जल्दी से जल्दी डेवलप किया जा सके। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, देखो हरियाणा को लेकर के यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है। हरियाणा पीसीएस अभी आने वाला है और उसको लेकर के आप बोल सकते हो कि हरियाणा के जो सीएम हैं उन्होंने बोला कि अगर आप अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हो तो नेशनल फिगर है 13.3% और हमारे हरियाणा में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो प्रेजेंट टाइम में है 9.9%। मतलब कंट्री से अगर कंपैरिजन करें तो हमारे यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट रेट काफ़ी कम है। नेक्स्ट न्यूज है 2018 के समय में जो 2019 के समय में एक एक्सपर्ट कमेटी ने असिस्टेंस देने के लिए कि वर्क प्लेस में योगा 5 मिनट का योगा प्रोटोकॉल को डेवलप किया जाए। इसी को लेकर के जनवरी 2020 में इस मॉड्यूल को लॉन्च किया जाता है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद एंड कोलकाता। कुछ स्टॉक होल्डर्स, कुछ प्राइवेट एंड गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है और कई जगह पर जो इसका फीडबैक है वो काफ़ी एनकरेजिंग है। इसी को लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट ने अब बोला है कि वाई ब्रेक एक ऐप है जिसको आपको प्ले स्टोर से ओपन करना है और वहाँ पर जाकर के 5 मिनट का योगा ब्रेक के नाम से सभी डिपार्टमेंट में इसको प्रमोट करना है ताकि जो एम्प्लॉयज़ हैं वो रिफ्रेश रहें, डिस्ट्रेस फ्री रहें, मतलब स्ट्रेस फ्री रहें and refocus them with enhance efficiency as the work place according to a personal ministry order. मतलब मिनिस्ट्री ने ऑर्डर दिया है कि हर जो भी वर्किंग प्लेस है वहाँ पर 5 मिनट का योगा ब्रेक को स्टार्ट किया जाए, क्योंकि इसके जो रिजल्ट आए हैं वो काफ़ी अच्छे इनिशिएटिव लेकर के आए हैं। नेक्स्ट न्यूज है, हर साल आपको देखने को मिला होगा कि पंजाब वाले रीजन में पैडी स्टबल बर्निंग की वजह से पोल्यूशन लेवल ना सिर्फ पंजाब वाले रीजन बल्कि जो एनसीआर रीजन है वहाँ पर एयर पोल्यूशन काफ़ी वर्सन हो जाता है। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि जब तक आप किसी चीज़ को वेस्ट मानते हो, प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर मशीनों की वजह से जो भी पैडी कल्टीवेशन है वो किया जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी एक ऊंचाई पर मशीन जो है वो पैडी को काटती है। तो यहाँ पर जो भी रेजिड्यू बचते हैं उनको एक तरीके से संभालना, क्योंकि पैडी और वीट की जो कल्टीवेशन है, जो फार्मिंग होती है, उसके बीच में टाइम ड्यूरेशन काफ़ी 15 टू 20 डेज होता है। उन 15 टू 20 डेज में फार्मिंग के लिए जो फार्म है उनको प्रिपेयर करना, इसीलिए जो भी फार्म्स हैं उस एरिया में जो फार्मर्स हैं वो इस रेजिड्यू को जलाने का काम करते हैं, जिसकी वजह से एयर पोल्यूशन ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस आर्टिकल में बोला गया है कि जब भी आप किसी चीज़ को वेस्ट मानते हो तो जो वेस्टेज है वो आपके लिए परेशानी क्रिएट करता है, लेकिन जब कोई चीज़ इम्पोर्टेंट हो जाती है तो वो आपके लिए प्रॉफिट देने वाली हो जाती है। पंजाब गवर्नमेंट ने इसी तरीके का इनिशिएटिव स्टार्ट किया है। वो चाहते हैं कि जो बहुत सारी मिल्स हैं, डिस्टिलरीज हैं, ब्रूअर्स हैं, वो अपने आप अपने यहाँ पर इस तरीके का बॉयलर्स को यूज़ करें जिसमें इस स्ट्रो को, ये जो भी स्टबल है इसको यूज किया जा सके एक तरीके से एनर्जी गेन करने के लिए। और देखो जो फार्मर्स हैं उनको भी फ़ायदा होगा, क्योंकि जब इसको बेचा जाएगा तो फार्मर्स को भी फ़ायदा होने वाला है और जो इंडस्ट्री है उसको लेकर के गवर्नमेंट इंसेंटिव देने वाली है। गवर्नमेंट ने तो ये तक बोला है कि वो पावर इंडस्ट्री वाला जो एरिया है, मतलब एनटीपीसी तक वो इस तरीके का डिस्कशन कर रहे हैं कि इसका यूज़ किया जाए। ओके, तो ये अच्छा इनिशिएटिव है। जो फार्मर्स हैं उस एरिया के वो काफ़ी इस इनोवेशन को लेकर के काफ़ी अच्छे थैंकफुल हैं गवर्नमेंट के लिए। इस तरीके से देखो जब भी कोई परेशानी हो उस परेशानी का एक अल्टरनेट, एक सॉल्यूशन ढूंढने की आवश्यकता है। काफ़ी लंबे समय से ये जो स्टबल बर्निंग है वो हमारे लिए पोल्यूशन लेवल के हिसाब से काफ़ी मेजर प्रॉब्लम बनी हुई थी और अब इसका जो ये रिजल्ट निकल करके आया है वो ना सिर्फ फार्मर्स को असिस्टेंस प्रोवाइड करवाएगा बल्कि क्लाइमेट चेंज जैसे इश्यूज है उनके लिए भी इंडिया के लिए एक बेहतरीन इनिशिएटिव लेकर के आया है। नेक्स्ट न्यूज, हमारे प्रेसिडेंट ने एक बोला कि जो टीचर्स हैं उनके लिए नए चैलेंजेस आने वाले हैं, क्योंकि कोविड पेंडेमिक के दौरान बहुत सारी जो स्कूल्स, स्कूल जो हैं वो लंबे समय तक बंद रही, चिल्ड्रन जो है वो एजुकेशन से काफ़ी लंबे समय से दूर हो गए। तो टीचर्स की अब जिम्मेदारी है कि जो हमारे चिल्ड्रन हैं, जो हमारे बच्चे हैं, उनको अच्छे से, मतलब पैडागोगी जो पैटर्न है उसमें चेंज किया जाए। और ये जो पेंडेमिक है इसने पैडागोगी पैटर्न में काफ़ी चेंज कर दिया है। ऑफलाइन जो स्ट्रक्चर है उसे ऑनलाइन स्ट्रक्चर की तरफ सब कुछ चेंज हो गया है। तो इसी को ध्यान में रख करके जो हमारे टीचर्स हैं उनको न्यू चैलेंजेस के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्ड करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट न्यूज फॉरेन पेज से है, यहाँ पर देखिए, देखो आईयूसीएन ने एक बात बोली है। आईयूसीएन ने बोला है कि 1,38,000 जो स्पीसीज हैं प्रेजेंट टाइम में असेस्ड स्पीसीज हैं, उसमें 28% ऐसी स्पीसीज हैं जो एक्सटिंक्शन फेस कर रही हैं। अब इनका एक्सटिंक्शन फेस करने के कई कारण हैं, जैसे habitat loss, over exploitation, illegal trade, ये सारी चीज़ें जो हैं वो ग्लोबल वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशंस के लिए एक मेजर प्रॉब्लम बनी हुई है। ये जो टर्म है ना, ये जो लाइन है वो आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट हो जाती है।
आप इसको यूज कर सकते हो कि habitat loss, over exploitation and illegal trade. देखो इस तरीके के जब जमे हुए वर्ड्स आप अपने आंसर राइटिंग में यूज़ करते हो तो आपके आंसर्स की जो वैल्यू है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। तो जब भी न्यूज़पेपर में रीड करो, कोई इंपॉर्टेंट लाइन जो लगता है आपको कि आप ऐसे के ऐसे इसको मेंस आंसर में लिख सकते हो, तो आप उसको उठा करके अपनी जो भी इंपॉर्टेंट कॉपी आपने बना रखी है उसमें आप राइट डाउन कर सकते हो। इस आर्टिकल में जो आईयूसीएन है उसने पहले मेजर प्रॉब्लम ये बताई और प्रेजेंट टाइम में उन्होंने बोला कि क्लाइमेट चेंज जो है वो भी एक मेजर प्रॉब्लम आ रहा है, एक डायरेक्ट थ्रेट आ रही है बहुत सारी स्पीसीज के लिए। ओके, जैसे यहाँ पर उन्होंने बोला कि कोमोडो ड्रैगन्स एक लार्जेस्ट लिविंग हैजार्ड है जो सिर्फ world heritage listed Komodo national park and neighbouring floors में पाई जाती है। इसको एंडेंजर्ड एरियाज में इसको लिस्टेड किया गया है। thirty-seven, 37% of 1200 shark and ray species assessed by experts are directly threatened by extinction. A third more than only 7 years ago, it warned on Saturday. मतलब बहुत सारी स्पीसीज ऐसी हैं जिनको बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है और ये प्रॉब्लम जो है ये मेजर कारण आपने देखे। क्लाइमेट चेंज की अभी जो आईपीसीसी की रिपोर्ट आई वो उसमें भी हमने देखा कि समय के साथ में जो एक्सट्रीम इवेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा होंगे। अब बहुत सारी ऐसी एनिमल पॉपुलेशन है जो बिल्कुल एक तरीके से इक्विलिब्रियम वाले क्लाइमेट में रहती हैं, जब एक्सट्रीम इवेंट्स आएंगे तो उनकी लाइफ को सबसे मेजर थ्रेटन होएगा। आईपीसीसी के बारे में हम देखें तो आईपीसीसी को 1988 में बनाया गया था, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट न्यूज है, आसियान जो कंट्रीज़ हैं वो म्यांमार के साथ में डिस्कशन कर रहे हैं कि यहाँ पर डेमोक्रेसी को दोबारा से रिस्टोर किया जाए। ओके, आसियान कंट्रीज जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके बारे में आपको गूगल करना है और जो भी बेसिक फैक्ट्स हैं, जो उनके हेडक्वार्टर हैं, वो सब कुछ आपको याद करने हैं। नेक्स्ट न्यूज पंजशीर वैली को लेकर के है। पंजशीर वैली अफगानिस्तान के नॉर्दर्न एरिया में सिचुएटेड है। इस एरिया में तालिबान और जो अपोजिशन, अपोजिशन एक तरीके से आर्मी है जो तालिबान का विरोध कर रही है, उनके बीच में रेगुलर क्लैश चला हुआ है। इस एरिया को लेकर के तालिबान चाहता है कि ये जल्दी से उनके अंडर, उनके कंट्रोल में रहे। वैसे तालिबान डिक्लेरेशन भी कर चुका है कि पंजशीर वैली को उन्होंने अपने अंडर कर लिया है, लेकिन कोई भी डायरेक्टली एक तरीके से प्रूफ उन्होंने पेश नहीं किया है जिससे ये बात सामने आ सके कि हाँ कंप्लीटली पंजशीर वैली उनके अंडर आ चुकी है। नेक्स्ट न्यूज है, यहाँ पर एक आर्टिकल आया है और इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि आप किसी भी ट्री को जब देखते हो, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, बाहर से जब आप देखते हो तो वो सेम लगता है, लेकिन इंटरनल मतलब सोइल के अंदर जो भी वहाँ पर प्रोसीजर चलता है वो एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पर जो प्लांट है और इसके अलावा फंजाई, बैक्टीरिया, उनके बीच में एक तरीके का एसोसिएशन होता है, एक रिलेशन होता है, और ये जो रिलेशन है वो किसी भी रिवोल्यूशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि जो सोइल माइक्रोब्स हैं वो ग्रीन रिवोल्यूशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज यहाँ पर देखिए, देखो एग की जो शेप है उसको लेकर के यहाँ पर एक स्टडी हुई है कि एग की जो शेप है वो इसी तरीके की क्यों है। देखो इस स्टडी में बोला गया है कि एग की ये जो शेप है वो परफेक्ट शेप है, मतलब एम्ब्रियो को होल्ड करने के लिए उनको लार्ज एनफ एरिया मिल जाता है। इसके अलावा जो उनका एग्जिट है वो भी एफिशिएंटली हो पाए। इसके अलावा जब भी वो रोल अवे नहीं हो सकते, मतलब वो बिल्कुल गोल नहीं है, राउंड नहीं है, जिसकी वजह से हैंड जब एग देती है तो उसके बाद में रोल अवे नहीं हो सकते, मतलब एक तरीके से रोल नहीं हो सकते, लुढ़क नहीं सकते। अगर ये राउंड शेप में होते तो लुढ़क करके दूर एरिया तक जा पाते, लेकिन इनकी जो शेप है वो इस तरीके की स्टडी में पाया गया है कि जो इनकी शेप है वो एक परफेक्ट शेप है। ओके, नेक्स्ट न्यूज यहाँ पर देखिए, संडे है और एफ ए क्यू एक पेज आता है। इस पेज पर यह बताया गया है कि कोविड के बहुत सारे केसेज ऐसे देखने को मिले जहां पर दोनों वैक्सीन, मतलब डबल वैक्सीनेटेड हो रखा है पर्सन, लेकिन उसके बाद में भी उनमें कोविड की मतलब इन्फेक्टेड वो दोबारा से हो जाते हैं। इसको लेकर के काफ़ी स्टडी हुई। इस स्टडी में ये सामने आया कि देखो अगर आपने दोनों वैक्सीन ले रखी है उसके बाद भी, भी कोविड से इन्फेक्टेड आप हो रहे हो तो इसकी वजह से मेजर प्रॉब्लम होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि स्टडी में ये सामने आया कि फाइव परसेंट से भी कम लोग ऐसे हैं जिनको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ी और जो डेथ रेट है वो फुली वैक्सीनेशन के बाद में काफ़ी कम हो जाता है। हालांकि ये बोला जा रहा है कि जो एफिकेसी रेट है वैक्सीन की वो कुछ समय के बाद में कम होने लग जाती है, जिसको लेकर के बहुत सारी वेस्टर्न कंट्री जो हैं वो बूस्टर डोज के लिए भी वर्क कर रही हैं। नेक्स्ट न्यूज, देखो संडे का जो न्यूज़पेपर रहता है एक तरीके से वो पूरे सप्ताह में, पूरे वीक में जो जो न्यूज़ आती हैं उनको एक तरीके से रिपीट करवाने का काम करता है। तो देखो राकेश अस्थाना काफ़ी न्यूज़ में है। दिल्ली के दिल्ली पुलिस कमिश्नर इनको बनाया गया है। इसको लेकर के एक एनजीओ ने केस फाइल किया है। उन्होंने एक पिटीशन डाली है कि दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना की जो अपॉइंटमेंट हुई वो गलत है। उन्होंने ये बोला कि सीबीआई डायरेक्टर के रूप में उनकी अपॉइंटमेंट होने वाली थी, लेकिन उनका जो भी मतलब एक तरीके से उनका जो ड्यूरेशन है, टर्म है जो है वो ख़त्म होने वाला था, मतलब छः महीने से भी कम समय बचा था। और सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में एक डायरेक्टिव, एक नोटिस पेश किया था, उसमें उन्होंने बोला था कि जब भी किसी इंपॉर्टेंट पोस्ट के ऊपर आप किसी पर्सन को अपॉइंट करो तो कम से कम उसकी सर्विस के छः महीने तो बचने ही चाहिए। इसी को लेकर के आर्टिकल में बोला गया है कि मिस्टर अस्थाना ने हालांकि बहुत सारी पॉइंट्स के ऊपर, जैसे कि multiple central agencies, bureau of civil aviation security B C A S, border security force B S F, narcotics control bureau, इन सब में एक इम्पोर्टेंट पोस्ट के रूप में उन्होंने काम किया। ये उनका अच्छा एक्सपीरियंस है, इसी के आधार पर हो सकता है कि उन्हें दिल्ली, दिल्ली पुलिस ऑफ कमिश्नर के रूप में अपॉइंट किया गया। लेकिन कुछ ही समय के बाद में उनका टर्म कंप्लीट होने वाला था, वो जो भी उनकी सर्विस का टर्म है वो कंप्लीट होने वाला था कुछ समय के बाद में। 27 जुलाई को उनको बनाया जाता है और 31 जुलाई को उनका जो टर्म है वो कंप्लीट होने वाला था। तो इसी के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला गया कि इम्पोर्टेंट पोस्ट के ऊपर, important post Delhi police commissioner जो है वो भी एक इम्पोर्टेंट पोस्ट है ना, तो इसी के लेकर के सुप्रीम कोर्ट का जो डायरेक्टिव आए थे उसी के लेकर के पिटीशन फाइल की गई है। इसके अलावा जो इंटर कैडर सर्विस को लेकर के भी अलोकेशन जो हुआ है वो भी प्रॉब्लम है, क्योंकि ये गुजरात कैडर के nineteen eight, nineteen eighty four batch के ये राकेश अस्थाना, इसको लेकर के बोला गया कि देखो UPSC का एक पैनल होना चाहिए था जो उनकी अपॉइंटमेंट को कॉन्स्टिट्यूट करता, लेकिन इस तरीके का कोई पैनल नहीं हुआ। तो ऑल इंडिया सर्विसेज की जो इंटर कैडर डेपुटेशन पॉलिसी है वो भी इनका जो अपॉइंटमेंट है वो भी इस पॉलिसी को वायलेट करता है। तो ये सारे मेजर प्रॉब्लम रहे जिसके आधार पर ये पिटीशन फाइल की गई है। हालांकि आने वाले समय में सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या डिसीजन देता है वो देखने वाली बात होगी। नेक्स्ट न्यूज है जलियांवाला बाग मैसेकर को लेकर के। जलियांवाला बाग का मेमोरियल को इनॉग्रेशन किया गया हमारे पीएम के द्वारा। अब बहुत सारे एक्टिविस्ट जो हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं। विरोध करने का कारण ये है कि जो भी हमारी हिस्ट्री थी उसको एक तरीके से चेंज करने की कोशिश की गई है। ये बोला जाता है कि 1919 में जब ये मैस्कर हुआ, क्योंकि सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल को ब्रिटिशर्स के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था और उसी का विरोध करने के लिए लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए थे। जो इनका एंट्री एंड एग्जिट एरिया था वो काफ़ी नैरो एरिया था, जिसकी वजह से लोग इसमें ट्रैप हो गए और ट्रैप होने की वजह से एक ही रास्ता बताते हैं इसमें एंट्री एंड एग्जिट जो रास्ता है वो डोर एक ही था और वो काफ़ी नैरो था, मतलब वहाँ से लोग निकल ही नहीं पाए और उस एरिया को जनरल डायर कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो लोग हैं उनकी डेथ हो जाती है, वो अपने आप को बचाने के लिए यहाँ पर एक वेल है उसमें कूद जाते हैं। तो एक्टिविस्ट हिस्टोरियंस ये बोलते हैं कि जो हमारी हिस्ट्री है उसको आपको वैसे के वैसे रहने देना चाहिए था, जिस तरीके से आपने मेमोरियल डेवलप किया है। हालांकि अगर आप रेवेन्यू जनरेशन के हिसाब से देखें, टूरिज्म के हिसाब से देखें, तो आपको यहाँ पर रेवेन्यू कलेक्शन हो सकता है, लेकिन जो हमारी हिस्ट्री है उसको आपने वायलेट करने की कोशिश की है। जो लोग अगर हमारी नेचुरल हिस्ट्री, नेचुरल जलियांवाला बाग को देखते तो ज़्यादा अच्छे तरीके से वो अपने आप को इस एरिया से रिलेट कर पाते। तो इस तरीके से जो art and tradition, art and culture, जो हमारा ट्रेडिशन है, जो हिस्ट्री है, उसको वायलेट करने की कोशिश की गई है, ऐसा आरोप लगा रहे हैं। लेकिन गवर्नमेंट का ये कहना है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये डिसीजन लिया और उन्होंने जब भी ये तैयार करवाया जा रहा था तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसमें अपने कोई भी उन्होंने ये नहीं बोला कि इस तरीके से आप अपनी हिस्ट्री को, अपनी ट्रेडिशन को वायलेट कर रहे हो। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में बेसिक फैक्ट्स हम देखें तो 1861 में इसको बनाया गया, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर ये आता है और प्रेजेंट टाइम में 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम, जिसको father of archaeological survey of India भी बोला जाता है, Indian archaeological survey of India बोला जाता है। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.